हेलों वेलकम एवरीवन वेलकम टो एर ऑफिशल यूटिप चनल एजुकेशन में डीडव्यू सभी स्टुट्स का स्वागत है आज की सेशन में आज की इंपॉर्डेंट अपडेट को आपको देने वाले हैं वह है FCI की रिकार्डिंग है जो FCI, Food Corporation of India ने रिक्रूट्मेंट के लिए जो नोटिकेशन आउट करनी है उसके रिगार्डिंग ये जो है अपकमिंग नोटिकेशन की एक जो नोटिस है वो आज डिस्कस करते हैं एक नोटिस जो है ऑफिशल वेबसाइट FCI की आउस पे अपलोड किया गया है उसमें बताय है ये नोटिकेशन आपके स्क्रीन पे भी है इसमें है क्या मैं आपको बताना चाहूंगा इसमें इन्फोर्मेशन है रिगार्डिंग वेकेंसी ऑफ कैटिगरी 2, 3 & 4 that was published on 28th Feb 28th Feb को ये नोटिकेशन जो आउट की गई थी जिसका नमबर और डिमेंशन है 12th 4, 2022 को इमेल के जरीए उन्होंने बताया है कि ये एक combined जो है वेकेंसी टेंटिटिव उन्होंने एक लिस्ट जारी की है वो मैं आज शेयर करता हूं आपके बताता हूं है क्या category 2 की जो वेकेंसी है उसको compile किया गया था 30th March तक जो टेंटिटिव वेकेंसी थी 3rd और category 4 इसके लिए compiled जो थी वो 28th Feb को की गई थी तो ये compiled जो लेस्ट अब आउन्होंने जारी की है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा एक category 2 की सबसे पहले जो वेकेंसी है ये वेकेंसी है अलग अलग केडर के लिए जैसे की डीपो के लिए डीपो के लिए डीपो के लिए S.E.S.T. 1 एकनोमिकल लिए वीकर सेक्शन 1 तो टोटल जो है वो 3 है जेनरल के लिए 5 टेकनिकल के लिए 16 अकाउंट के लिए 8 और सिविल के लिए 2 एंड में के लिए 1 टोटल अगर बात करें category 2 की जो रेक्रूपमेंट्स है वेकेंसी आउट होने वाली है वो है 35 आगे बात करें लिए वेकेंसी category 3 के लिए जिसके लिए बहुत ज़्यादा पोस्ट की जल्दी आउट होने वाली है टेकनिकल के लिए टोटल 581 पोस्ट है जनरल के लिए 497 अकाउंट के लिए 166 डीपो के लिए 1178 जे एमे 12 जे सिवल के लिए 32 टाइपस्ट हिंदी के लिए 40 एजी सेकेंड स्के के लिए 4 तो यह है category 3 की जो नोटिफिकेशन जल्दी आउट होने वाली है प्लस category 4 भी इन्होंने इस बार आउट करनी एफसे ने डैट इस और वाच्मन उसमें रीजन वाइस अमने जो बताई वही है एक्च्छल में तो पंजाब के लिए जो सब इंपॉर्ट है पंजाब परदेश 43 डैली 58 UKD यानि उत्राखंड के लिए 4 और हैड्कॉर्टर्स के लिए 20 जेड़ो यानि जोनन ऑफिस के लिए 0 टोटल जो है 2154 वाच्मन ट्रेड के लिए category 4 की जो जल्दी आउट होने वाली है यह notification regarding FCA इसका क्या format रहेगा कैसे recruitment होगी पेपर होगा या कैसे अब इसके बारे में कुछ कहा नहीं सकते मगर उन्होंने अफिशल वब्सेट में यह जरूर बताया है कि डिफरेंट कैटेगरी की टू त्री एंफोर कैटेगरी के लिए vacancies के लिए उन्हें एक tentative जो vacancies allot कर दी है यानि कि जल्दी इसकी notification आउट होने वाली है तो अपनी preparation आप continue रखो ठीक है जल्दी जैसे इसकी notification आती है सबसे पहले हमारा YouTube चैनल आपके साथ share करेगा हमारा YouTube चैनल जो पहली बार देख रहे हैं वीडियो देख रहे हैं वो kindly share करें चैनल को subscribe करें maximum share करें ताकि जहांसे बच्चों को हर एक तरह की notification center की हो या state की government की कोई भी recruitment की notification आती है सबसे पहले हम आपको provide करते हैं तो चैनल सबस्क्राइब करें बैल like and press करें और maximum share करें ठ चीके सुन, thanks for watching